Hello friends, welcome to on my YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे font awesome आइकन्स के बारे में कि आप अपनी website में ऑनलाइन font awesome आइकन्स का यूज़ किस तरीके से कर सकते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है लोकेश, आप देख रहे हैं future exam. Font awesome icons के लिए सबसे पहले हमारी website में font awesome आइकन्स की जो लाइब्रेरी है उसको लिंक करना होगा। तो यहाँ पर हमने टाइप किया लिंक, यहाँ पर मैंने रिलेशन दिया स्टाइल शीट और यहाँ पर हाइपर रेफरेंस, इसका मतलब होता है यहाँ पर हम font awesome आइकन्स की जो लाइब्रेरी है उसकी लिंक यहाँ पर पेस्ट करने वाले हैं। तो इसकी लिंक यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दी। जो ये लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, आप वहाँ से कॉपी करके अपनी website में भी उसे यूज कर सकते हैं। अब हम बॉडी पार्ट में एक डिव स्टार्ट करेंगे और उसकी क्लास देंगे आइकन बार, और मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। इस डिव में हम एक टैग लेंगे एंकर टैग। एंकर टैग किसी भी वर्ड को या किसी भी आइकन को या फोटो को लिंक में कन्वर्ट कर देता है। तो यहाँ पर एंकर टैग ए लिया, यहाँ पर मैं क्लास देता हूँ एक्टिव और यहाँ पर एच आर ई एफ मतलब हाइपर रेफरेंस में हैश देता हूँ, जिसकी वजह से ये लिंक बन जाएगा। और यहाँ पर हम आई टैग स्टार्ट करेंगे। आई टैग यूज होता है font awesome जो आइकन्स है उनको अपनी website में शो कराने के लिए या इंक्लूड कराने के लिए। तो यहाँ पर मैं क्लास देता हूँ एफ ए एफ ए। यहाँ पर वो नाम आएगा जिसका आइकन आप अपनी website में इंक्लूड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर जैसे मैं होम टाइप कर रहा हूँ तो होम का आइकन आपको अपनी website में शो होने लगेगा। ये आइकन्स ज़्यादातर अपने मेन्यूज़ में दिखाई देते हैं, जैसे मेन्यूज़ में कॉन्टेक्ट अस हो गया, अबाउट अस हो गया, बुक हो गई, तो वो आपको वहाँ पर शो होने लगेंगे। यहाँ पर हम चार या पाँच एंकर टैग और लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने स्टार्ट किया anchor tag A, H R E F, यहाँ पर मैंने हैश टैग दे दिया। इसके बाद हम आई बटन स्टार्ट करते हैं। आई बटन में हमने क्लास दे दी एफ ए एफ ए और यहाँ पर हम टाइप करेंगे सर्च, यानी जो सर्च आइकन है वो आपके सामने अपनी website में शो होने लगेगा। इसके बाद हम एंकर टैग ए स्टार्ट करेंगे, एच आर ई एफ में हम देंगे हैश। इसके बाद यहाँ पर हमने आई टैग स्टार्ट किया और आई टैग को हमने क्लोज कर दिया। यहाँ पर आई टैग में हम क्लास देंगे एफ ए एफ ए डैश, इसके बाद एनवलप, यानी जो एनवलप या लिफाफा होता है उसका आपको वहाँ पर आइकन शो हो जाएगा। यहाँ पर जो एच आर ई एफ है उसका मतलब होता है कि आप वहाँ पर अपनी लिंक दे देंगे, तो जैसे ही आप होम आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपको ऑटोमेटिक वो होम आइकन शो हो जाएगा। और इसके बाद आप यदि एनवलप में किसी भी एनवलप की या किसी भी डॉक्यूमेंट की आप वहाँ पर लिंक दे देंगे तो वो ऑटोमेटिक उस पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएगा।
तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे class F A F A और डैश, इसके बाद ग्लोब, यानी जो आपका पृथ्वी का है वो आपको वहाँ पर आइकन शो हो जाएगा, यानी ग्लोब का आइकन है वो आपको वहाँ पर शो हो जाएगा। इसके बाद में एच आर एफ हैज, यहाँ पर हम फेसबुक का आइकन देंगे। यहाँ पर हम क्लास देते हैं F A F A Facebook. यहाँ पर पूरी लाइब्रेरी में हम कोई भी वर्ड यदि यूज़ करते हैं तो वो आपको आइकन के रूप में आ जाएगा। जैसे बहुत सारे आइकन्स होते हैं, उनको हम किसी भी आइकन को यहाँ पर फ्री में इंक्लूड कर सकते हैं। यहाँ पर हम कंट्रोल एस से इस फाइल को सेव करते हैं और एक बार ब्राउज़र में आके देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए होम, सर्च, इन्वलोप और ग्लोब एंड फेसबुक, यानी जो सभी आइकन्स है वो यहाँ पर आपको शो हो रहे हैं। तो यहाँ पर आप आइकन्स को अच्छी तरीके से देख सकते हैं और इनका यूज आप अपनी website में भी कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे इनके डिजाइनिंग के बारे में। तो इनके बैकग्राउंड में हम क्या डिज़ाइन कर सकते हैं तो वो आपको यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम क्लास को कॉपी करते हैं, जो डिव है उसके ऊपर हम डिजाइनिंग करेंगे। तो ये आइकन बार आपको शो हो रहा है, तो इसको हम कॉपी करते हैं। इसके बाद हेड सेक्शन में हम स्टाइल टैग स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने स्टाइल टाइप किया, इसके बाद इसे क्लोज कर दिया। यहाँ पर हम क्लास को डॉट से रिप्रेजेंट करते हैं, तो यहाँ पर मैंने डॉट आइकन बार। इसके बाद हम यहाँ पर विड्थ देंगे, विड्थ हम हंड्रेड परसेंट करेंगे, यानी जब भी आप डेस्कटॉप साइट ओपन करेंगे या आप मोबाइल साइट ओपन करेंगे तो आपको कंप्लीट पेज पर आपको ये आइकन्स दिखाई देंगे। यहाँ पर मैं बैकग्राउंड कलर यहाँ पर देता हूँ हैज़ फाइव फाइव फाइव। आप यहाँ पर कोई भी कलर यूज कर सकते हैं। ओवरफ्लो हम करते हैं ऑटो और इसे हम सेव करके एक बार देखते हैं ब्राउज़र में। तो देखिए आपको यहाँ पर आइकन्स के साथ एक बैकग्राउंड में डिव भी दिखाई दे रही है। अब हम बात करेंगे डिव टैग में यूज होने वाली एंकर टैग्स की डिजाइनिंग के बारे में। तो सबसे पहले हम क्लास लगाएंगे डॉट आइकन बार और यहाँ पर एंकर टैग्स की डिजाइनिंग करेंगे तो यहाँ पर आएगा ए। सबसे पहले हम यहाँ पर करेंगे फ्लोट लेफ्ट। अब हम बात करेंगे डिव टैग में यूज होने वाले एंकर टैग्स की विड्थ के बारे में। तो यहाँ पर इसकी विड्थ देंगे ट्वेंटी परसेंट, यानी जितने भी एंकर टैग्स हमने यूज किए हैं तो उसका पार्टीशन ऑटोमेटिक वहाँ पर हो जाएंगे और उसके पार्टीशन ट्वेंटी परसेंट सभी के हो जाएंगे। इसके बाद हम टेक्स्ट अलाइन करते हैं उसको सेंटर।
जो भी वर्ड होंगे वो आपको सेंटर में शो होंगे। इसके बाद इसकी पेडिंग देते हैं 15 या 12 पिक्सल और इसकी करते हैं 0 पिक्सल, यानी जो लेफ्ट और राइट जो उसकी पेडिंग है वो आपको वहाँ पर शो होगी। यहाँ पर ट्रांजिशन देते हैं हम 0.3 सेकेंड एज। इसके बाद हम इसका कलर सेट करते हैं। तो मैंने इसका कलर कर दिया वाइट, यानी जो भी आइकन्स आपको शो होंगे तो उनके आइकन्स आपको वाइट कलर में शो होंगे। यहाँ पर इसकी font साइज करते हैं हम 36 पिक्सल। इसके बाद हम इसे सेव करके एक बार ब्राउज़र में ओपन करते हैं। तो मैंने इसे सेव किया और ब्राउज़र में ओपन किया तो आपको देखिए यहाँ पर सभी आइकन्स शो हो रहे हैं और उनका कलर भी वाइट है और आपको जो ड्यू बनी है उसका बैकग्राउंड कलर भी आपको शो हो रहा है। आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जैसे मैं पेज को छोटा कर रहा हूँ या बड़ा कर रहा हूँ तो वो ऑटोमेटिक यहाँ पर एडजस्ट हो रही है। यानी जो हमने ये पेज बनाया है तो वो ऑटोमेटिक आपका जो मोबाइल साइज़ है और डेस्कटॉप साइज़ है तो आपको दोनों पर ऑटोमेटिक वो सेट हो जाएगा। यानी जो हमने इसकी परसेंट यानी विड्थ दी है वो यहाँ पर परसेंटेज में दी है, तो वो आपको ऑटोमेटिक जो मोबाइल साइज़ है और टेबलेट साइज़ है या किसी भी डेस्कटॉप साइज़ है तो वो ऑटोमेटिक वहाँ पर सेट हो जाएगा। अब हम बात करते हैं होवर के बारे में, यानी जो भी हमने आइकन बार बनाई है उसके ऊपर यदि हम होवर करें तो वहाँ पर कलर भी ऑटोमेटिक चेंज होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने क्लास लगाई डॉट आइकन बार और जो भी हमने एंकर टेक्स्ट लगाए तो यहाँ पर टाइप कर दिया मैंने ए और यहाँ पर होवर टाइप कर दिया। जब भी हम एंकर टेक्स्ट के ऊपर लेके जाएंगे, जब भी हम आइकन बार के ऊपर कर्सर लेके जाएंगे तो वहाँ पर आपको कलर ऑटोमेटिक वहाँ पर चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने बैकग्राउंड कलर दे दिया ब्लैक। जैसे ही मैं कर्सर लेके जा रहा हूँ तो यहाँ पर आपको बैकग्राउंड कलर ब्लैक होकर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही मैं कर्सर लेके जा रहा हूँ तो आपको बैकग्राउंड कलर चेंज होते दिखाई दे रहा है। अब हम बात करेंगे एक्टिव क्लास के बारे में। तो यहाँ पर मैं टाइप कर रहा हूँ डॉट एक्टिव और यहाँ पर ब्रैकेट ओपन कर लिया। नीचे हम देखते हैं, यानी जो मैंने फर्स्ट एंकर टैग लगाया था उसके अंदर मैंने क्लास दी थी एक्टिव, तो इसका हम यूज करेंगे बैकग्राउंड कलर के लिए, यानी जो भी पेज एक्टिव होगा उसका जो आइकन है उसका बैकग्राउंड कलर आपको कैसा दिखाई देगा। तो यहाँ पर मैंने बैकग्राउंड कलर यूज़ कर लिया और यहाँ पर मैं कर देता हूँ ऑरेंज और इसे सेव करके एक बार ब्राउज़र में देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक्टिव क्लास यानी जो पेज यहाँ पर आपको शो हो रहा है उसका आपको बैकग्राउंड कलर है वो यहाँ पर ऑरेंज दिखाई दे रहा है। हम किसी भी आइकन में एक्टिव क्लास यूज़ कर सकते हैं, यानी जो भी पेज आपके सामने होगा वो एक्टिव पेज होता है और उसका एक्टिव पेज का कलर आपको अलग से यूज करना होता है, क्योंकि आपकी website तभी अच्छी लगेगी जब आप उसके डिजाइनिंग पार्ट में अच्छे से फंक्शंस आप क्रिएट करें, अच्छे फंक्शंस आप उसमें यूज करें।
तो यहाँ पर हमारी मेन्यूज़ कंप्लीट तरीके से तैयार हो चुकी है। हम इसे मेन्यूज़ भी बोल सकते हैं और font awesome आइकन्स भी बोल सकते हैं। यहाँ पर हमने कोई भी नाम टाइप नहीं किया, केवल और केवल हमने जो font awesome आइकन्स है उनका यूज़ करके यहाँ पर मेन्यूज बनाए हैं। अब मैं आपको कुछ और font awesome आइकन्स के बारे में बताता हूँ। जैसे हम फेसबुक के बारे में टाइप करते हैं तो यहाँ पर आपको टाइप करना होगा फेसबुक। ट्विटर आपको यूज़ करना है तो यहाँ पर टाइप करना होगा ट्विटर। आपको अगर यूट्यूब का आइकन चाहिए तो यहाँ पर टाइप करना होगा यूट्यूब। और यहाँ पर लिंक्डइन का अगर आइकन चाहिए तो यहाँ पर मैंने टाइप किया लिंक्डइन। और यहाँ पर हम टाइप करते हैं व्हाट्सअप, यानी आपको कभी भी व्हाट्सअप का आइकन अपनी website में यूज़ करना हो तो यहाँ पर आपको टाइप करना होगा व्हाट्सअप। जैसे हमने सेव करके इसे ब्राउज़र में ओपन किया तो आपको सभी आइकन्स यहाँ पर शो हो रहे हैं, चाहे Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn and WhatsApp, कोई भी आइकन हो वो आपको यहाँ पर शो हो रहा है। तो आप यहाँ पर बहुत सारे हज़ारों लाखों आइकन्स हैं, उनका आप अपनी website में यूज़ कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल फ्री में। थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक्स। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।